तो इस तरीके से हम पहुंच जाते हैं उस नगरी जिस नगरी को कृष्ण की नगरी भी कहा जाता है, यानी कि मेरो vrindavan.
खत्म, bye bye, tata, good bye, गया।
रुको जरा, सबर करो।
तो चलिए शुरू से शुरुआत करते हैं कि यहाँ पहुँचने तक का हमारा सफ़र कैसा रहा। तो इस जर्नी की शुरुआत होती है एक कप कॉफ़ी के साथ, और ये कॉफ़ी मुझे उतनी ही पसंद है जितनी कि पब्लिक को राहुल गांधी के भाषण।
भाई मजा आया।
जैसे तैसे कॉफ़ी को ख़त्म किया और हम निकल पड़े थे अपनी जर्नी की तरफ। वैसे भी हमारी गाड़ी लगभग निर्धारित समय से एक घंटा लेट चल रही थी, यानी कि छः बजे।
तो हम घर से निकल चुके हैं। विनय ने bike स्टार्ट करी, मैं बैठी और हम लेंगे बांके बिहारी का नाम। बोल श्री बांके बिहारी लाल की।
बारिश को बंद हुए तकरीबन एक घंटा हो चुका था। इसी चीज़ का फ़ायदा उठाकर हम लोग निकल पड़ते हैं, क्योंकि हम चाहते थे कि हमारे शरीर पर एक भी पानी की बूंद न गिरे, ताकि हमारे शरीर को कोई भी नुकसान ना पहुंचे। क्योंकि जब आप bike से जा रहे हो तो आपको अपनी हेल्थ का भी ध्यान रखना पड़ता है। और इसके बाद हमने अपने पास के एक पेट्रोल पंप से पेट्रोल डलवाया और, और इस पेट्रोल पंप पर मैं सिर्फ एक ऐसा व्यक्ति था जो सिर्फ पेट्रोल भरवाने आया था, बाकी के सारे यहाँ पे भरने वाले खड़े हुए थे। और इन भैया ने मुझे आगे की तरफ इशारा किया और इस मशीन के पास जाकर मैं खड़ा हो जाता हूँ। Then मैंने पेट्रोल डलवाया, वो भी चार सौ निन्यानवे रुपये का। इसका राज बाद में जानेंगे। और पेट्रोल डलवाने के बाद में फिर मैं निकल पड़ता हूँ थम्सअप दिखाते हुए कि अब हमारी जर्नी को कोई नहीं रोक सकता।
तेरा तो गेम बजाना पड़ेगा।
सच में नेचर ने हमारा गेम बजा दिया था। मुझे नहीं पता था कि हमारे सफ़र में पहला विराम चिन्ह इतनी जल्दी लग जाएगा। हमने यहाँ कम से कम पंद्रह से बीस मिनट बिताए और उसके बाद हमने अपने आगे की यात्रा को शुरू किया बिना नेचर को चैलेंज किए।
अरे कहना क्या चाहते हो?
मेरा मतलब है कि बारिश हो या ना हो, इसकी चिंता को छोड़कर अब मैं आगे बढ़ चला था। दोस्तों आगे बढ़ते ही हमें एक बोर्ड दिखाई देता है जिसमें लेफ़्ट में फरीदाबाद और राइट में गुड़गांव। अब पता नहीं ये कौन सा रास्ता था, बट ये मैप जो है ना कभी कभार उल्टा सीधा लेके चलता है। इन भैया की यहाँ गाड़ी ख़राब हो गई थी, बट इनको देखते ही हमने बहुत तेज़ स्पीड पकड़ ली। दोस्तों स्पीड तो हमारी सेम थी, बट ये थोड़ी सी स्पीड हमने अपनी वीडियो की बढ़ा दी है। हम बात ही कर रहे होते हैं कि अपनी यात्रा को अब जल्दी से विराम चिन्ह नहीं देंगे, तभी हमारी नज़र पड़ती है एक विशालकाय हनुमान जी की मूर्ति पर, और हम उस हनुमान जी मूर्ति को देखने के लिए रुक जाते हैं थोड़ी देर के लिए।
दोस्तों अभी हमने एक छोटा सा स्टॉप लिया है, जो कि ये मूर्ति आप देख पा रहे हो मेरे पीछे, काफ़ी विशाल मूर्ति है। और ये मंदिर जो पड़ता है वो फरीदाबाद के अंदर पड़ता है। और मैं इसके बारे में भी थोड़ी सी जानकारी आपको आगे दे दूंगा।
इस प्यारे से व्यू को देखने तक तो ठीक था, पर जब हमारी नज़र पहुँची इस सामने लगे बोर्ड पर जिस पे ये साफ-साफ लिखा था कि यहाँ पे बाघ की आने की संभावना है, तब हमारा दिल एक भी मिनट के लिए गवाही नहीं दे रहा था कि हम यहाँ रुकें, क्योंकि हम नहीं चाहते थे कि हम सुबह-सुबह किसी जानवर का शिकार बने। सब कुछ अच्छा चल रहा होता है, पर जाने क्यों ऐसा लग रहा था कि आज मौसम ने कसम खाई हुई है कि
जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। बहुत ही लंबा दंगल चलेगा रे तोर हमार।
और हमने भी सोच लिया था कि जब तक पहुंचेंगे नहीं तब तक मानेंगे नहीं। और इसी के साथ अपने पेट के अंदर थोड़ी सी सामग्री डाली और किक मारी और उसके बाद फिर से चल पड़ी ये सवारी। ये मौसम का खेल तो हमारी समझ से बिल्कुल भारी होता जा रहा था, क्योंकि यहाँ पर तो एक भी पानी की बूंद नहीं दिखाई दे रही थी। यानी कि ऐसा लग रहा था कि यहाँ तो बारिश हुई ही नहीं, बट हमारे शरीर को पानी की ज़रूरत ज़रूर थी, इसलिए हमने एक और स्टॉप लिया अपने पानी को भरने के लिए। तो अडानी ने हमें गैस दी हो या ना दी हो, पर ये पानी ज़रूर दिया था। तो इस पानी को लेके हम फिर से आगे बढ़ चले थे। हम इतनी बार रुक चुके थे कि अब हमारे पेट के अंदर के चूहों की आवाज़ थी। वो कह रहे थे भाई अब मेरे लिए भी रुक जाओ, क्योंकि मैं सुबह से चल रहा हूँ, मेरे को कुछ अगर दोगे नहीं तो मैं कैसे रुकूँगा। तो रुकने के बाद हमने थोड़ा सा नाश्ता किया। नाश्ता करने के बाद अब हम सीधा निकल जाते हैं vrindavan की ओर और, और जा पहुँचते हैं vrindavan में। और अब हमारा पहला चैलेंज था कि यहाँ पे रूम कैसे लिया जाए। दोस्तों हमारे जो पिछले वाले एक्सपीरियंस रहे हैं उन एक्सपीरियंस के आधार पर अब हमने डिसाइड किया था कि हमें यहाँ पे सस्ते में रुकना है। तो सस्ते की तलाश में हम जा पहुँचते हैं एक शानदार सी दिखने वाली धर्मशाला, जिसका नाम था मिर्ज़ापुर वाली धर्मशाला, यानी कि द्वारका कुंज। इसके अंदर जब रूम का रेंट पूछा तो कुछ ज़्यादा ही था। तो उन रूम के रेंट को पूछने के बाद तो हमें ऐसा लगा कि यहाँ से चले जाना ही ठीक रहेगा। तो हम बाहर की तरफ जा ही रहे होते हैं कि पीछे से आवाज़ लगाते हैं कि आप डोरमेट्री का भी यूज़ कर सकते हो, जो कि हमारे लिए एक नई चीज़ थी। हमने कभी इससे पहले ये चीज़ इस्तेमाल नहीं करी थी। बट इसके अंदर होता क्या है, एक रूम दे दिया जाएगा, इसके अंदर आपको सात से आठ बेड पड़े मिलेंगे, जैसे कि यहाँ दिख रहे हैं। ये सुविधा हमारे लिए एक अच्छी सुविधा साबित नहीं हुई, बट जब हमने उनसे बात की तो हमें पता चला कि अगर इसके अंदर कोई और आता भी है तो सिर्फ कपल आएंगे, यानी कि बैचलर्स के लिए नो एंट्री है। तब जाके हमें लगा कि ठीक है, रह लेते हैं, क्या पता इसके अंदर कोई और भी ना आए तो हम ही यूज़ करेंगे इसको। तो हमने डिसाइड किया और इसे फाइनल कर लिया। अब उसके बाद हमने नेक्स्ट ब्लॉग में क्या किया ये जानने के लिए आप अगली वीडियो का इंतज़ार करिए, बहुत जल्द आपको वीडियो दिखाई जाएगी। आप अगले पार्ट तक का इंतज़ार करिए, तब तक के लिए राधे राधे।